So hello everyone, JK Loan Job में आपका बहुत बहुत स्वागत है। RUHS BSC NURSING entrance exam counselling को लेके आईएनसी की तरफ से, जी हाँ बिल्कुल आईएनसी की तरफ से बहुत ही बड़ी खुशखबरी रहने वाली है। यहाँ पर आप जो वेट कर रहे थे कि sir RUHS BSC NURSING COUNSELING कब स्टार्ट होगी, तो आईएनसी का अपडेट मैं दिखा देता हूँ और इतना टाइम क्यों लगा काउंसलिंग को शुरू होने में, उसका भी जिक्र हम यहाँ पे करने वाले हैं। क्योंकि देखो आपका एग्ज़ाम तो काफ़ी टाइम पहले हो चुका है, आपका एग्ज़ाम 11 अगस्त, ठीक है, उसके बाद आपने देखा होगा कि महीना गुजर चुका है, लेकिन अभी तक काउंसलिंग स्टार्ट क्यों नहीं हुई है। तो आईएनसी का अपडेट मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ऑफिशियली भी आ चुका है। चलिए पहले मैं आपको ऑफिशियली दिखा देता हूँ। जैसा कि मेरे प्रिय विद्यार्थियों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, ये आईएनसी का ऑफिशियल साइट है इंडियन नर्सिंग काउंसलिंग का, ठीक है। और यहीं पे आपको एक नोटिफिकेशन दिख रहा होगा, एक्सटेंड लास्ट डेट एडमिशन, ठीक है। तो ये आईएनसी ने क्या है, थोड़ा सा डेट को बढ़ा दिया है। ये देखिए प्रोग्राम एकेडमिक ईयर 2024 के लिए साफ साफ यहाँ पे लिखा गया है, इसको आप नोट डाउन कर सकते हो और इसको अभी ओपन करके भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। उसके बाद जो आपने कमेंट किए थे उनका रिप्लाई भी मैं आपको देने वाला हूँ। सो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, आपकी जो RUHS BSC NURSING COUNSELING थी वो लास्ट सितंबर में अभी स्टार्ट हो जाती, लेकिन क्या हुआ, जैसे ही लास्ट सितंबर आया तो आईएनसी ने एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया जिसमें इन्होंने मेंशन किया है कि Indian nursing counselling has been date extend last date admission nursing programme ANM GNM BSc nursing, ठीक है। क्योंकि पहले का जो डेट था वो 30 सितंबर था लास्ट, तो इस हिसाब से आरयूएचएस को 20-21 के आसपास स्टार्ट कर देनी चाहिए थी, ज़्यादा से ज़्यादा आप मान लो 23-24 मान लो, ठीक है। लेकिन हुआ क्या, जैसे आपका डेट आया 20-21 तो आईएनसी ने नोटिफिकेशन में बताया कि अब यहाँ पे लास्ट डेट को कर दिया 31 अक्टूबर। क्या कर दिया, 31 अक्टूबर। ये देख सकते हो आप, ये सितंबर में ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया था आईएनसी ने और डेट को बढ़ा के कर दिया 31 अक्टूबर। तो अब जो आरयूएचएस का डर था वो ख़त्म हो गया कि आईएनसी ने डेट को बढ़ा दिया है, तो इस वजह से फिर आराम से काउंसलिंग हम करवाएंगे, ठीक है। तो अब जो आपकी काउंसलिंग स्टार्ट होगी वो होगी अक्टूबर के फर्स्ट वीक में, 100% अक्टूबर के फर्स्ट वीक में होगी। तो आपका सेकंड राउंड थर्ड राउंड होते होते ये डेट आ जाएगा।
क्योंकि अब कोई उम्मीद नहीं है कि डेट को बढ़ाए, क्योंकि यहाँ पे साफ साफ लिख दिया आईएनसी ने, please note that no further extension, यानी कि दोबारा नहीं बढ़ाया जाएगा डेट को। क्योंकि काफ़ी बार यूनिवर्सिटी वाले ये सोच लेते हैं कि हाँ पहले सितंबर था तो अक्टूबर कर दिया, अब नवंबर कर देंगे। लेकिन यहाँ पे एक बात और नोट करना आप, ये आईएनसी ने बता दिया साफ साफ कि अब कोई उम्मीद मत रखना डेट एक्सटेंड की। जिनको काउंसलिंग शुरू करवानी है अक्टूबर में करवा लेना, चाहे वो हरियाणा हो, पंजाब हो, राजस्थान हो, कोई सा भी स्टेट हो। तो अब आपकी काउंसलिंग अक्टूबर के फर्स्ट वीक में होने वाली है। तो आप सारे डॉक्यूमेंट्स तैयार रख लो, सारे डॉक्यूमेंट्स काम आने वाले हैं आपको, जैसे ही कॉलेज अलर्ट हो जाएगा। और कुछ कमेंट थे आपके, चलो उनको मैं देख लेता हूँ। सो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, आपके कमेंट मैंने ओपन कर लिए। और देखो हमारे चैनल की यही खास बात है कि हर विद्यार्थी का कमेंट यहाँ पे देखा जाता है, ताकि उनको क्लैरिटी मिले, उनको थोड़ा मार्गदर्शन मिले। तो स्वाति का कहना है कि thank you sir, confirmation date करवाइए प्लीज़। तो वही है बेटा, जो अक्टूबर का फर्स्ट वीक है ना, बस वही है कंफर्मेशन, क्योंकि आईएनसी अब डेट बढ़ाने वाला नहीं है। तो अब RUHS को भी डर लगने लग गया कि डेट नहीं बढ़ी तो फिर क्या होगा, दोषी कौन होगा इसमें, सिंपल RUHS। तो अब इसलिए उनको करवानी होगी। चलिए और देख लेते हैं यहाँ पे RUHS की काउंसलिंग कब स्टार्ट होगी, तो अक्टूबर के फर्स्ट वीक में। सर अगर कोई बच्चा चॉइस फिलिंग में कुछ कर ना सके तो उसके लिए कोई नोटिस नहीं है क्या? कैसे मतलब चॉइस फिलिंग में तो क्या आपको कॉलेज भरना है बेटा रामा, ठीक है, कॉलेज भरना है और क्या। अगर यूएस का चॉइस फिलिंग में नहीं हुआ तो डायरेक्ट एडमिशन हो जाएगा। अगर देखो चॉइस फिलिंग में नहीं हुआ है तो फिर आपके लिए ऑप्शन रहता है प्राइवेट का, प्राइवेट कॉलेज में जाके आप प्रवेश ले सकते हो। और ऐसे तो नहीं होगा कि आप बिना काउंसलिंग में भाग ले सीधे चले जाओ ना, वो होगा आपके नंबरों के बेसिस पे। प्राइवेट भी तभी मिलेगा जब आपके नंबर अच्छे खासे होंगे, बहुत ही कम होंगे तो अब वो टाइम गया कि पहले क्या होता था कि हाँ डॉक्यूमेंट्स उठाए, पैसे उठाए, सीधे प्राइवेट कॉलेज में चले गए, प्रिंसिपल से बोला लो पैसे एडमिशन लेना है, ये पहले होता था। लेकिन अब काउंसलिंग से गुजरना होगा, चाहे वो गवर्नमेंट कॉलेज हो प्राइवेट कॉलेज हो, दोनों चरणों में आपको काउंसलिंग से गुजरना ही पड़ेगा। ये कंपलसरी कर दिया RUHS ने। अगर आपके नंबर बहुत ही कम है तो फिर प्राइवेट में भी नहीं होगा, तो फिर आपके लिए वही है कि दोबारा से तैयारी करो, है ना, वो वाला ऑप्शन रहता है, या फिर अदर स्टेट से करो। वो तो मैं बता दूंगा। देखो चैनल सब्सक्राइब करे रखा है आप लोगों ने, तो चिंता क्यों करते हो, सारा गाइड मैं करूँगा ना कि कैसे क्या करना है। आपको राजस्थान में नहीं मिला, आपके ज़िले में नहीं मिला, तो अब आप करोगे क्या, पूरा साथ में दूंगा, नो टेंशन। अगला है एम पी पी का रिजल्ट काउंसलिंग, तो इसके ऊपर अलग से वीडियो आएगा। देखो मोहन का भी यही कहना है कि काउंसलिंग कब होगा, तो अक्टूबर के फर्स्ट वीक में।
उससे पहले भी हो सकता है, मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे हो सकता है कि सितंबर के लास्ट आते आते ये स्टार्ट करवा दे। सीमा का कहना है कि sir 59 S C category girls government college मिलेगा क्या? 59 तो 59 का ऐसा है हाल, देखो एस सी कैटेगरी वालों को मिल जाएगा, क्योंकि कट ऑफ़ कम जाता है इनका। अगला है कि सत्तर नंबर जनरल हरियाणा पैरामेडिकल में हो जाएगा क्या? सत्तर पे हो जाएगा, बहुत अच्छा स्कोर है। अगला है कि thirty four OBC category boys कौन सा मिलेगा? तो देखो इस नंबर पे तो प्राइवेट भी थोड़ा मुश्किल रहेगा, है ना। मॉपअप राउंड यानी कि लास्ट तक मिल जाए तो बढ़िया है, है ना, लेकिन नंबर लास्ट तक मिल जाएगा आपको। थर्टी थ्री पे कौन सा कॉलेज मिलेगा? एस टी। अगर आप एस टी हो, फीमेल हो तो प्राइवेट आपको मिल जाएगा। सर एक तो काउंसलिंग स्टार्ट नहीं हुई है, दूसरी बात मेरे ओबीसी में साठ नंबर है, तो साठ नंबर वालों को देखो गवर्नमेंट अगर नहीं मिलता है लास्ट राउंड तक तो प्राइवेट तो आपका कहीं नहीं गया, प्राइवेट हंड्रेड परसेंट आपको मिल ही जाएगा। Sir boys other state fifty nine, तो अदर स्टेट वालों को थोड़ा रिजर्वेशन कम है यहाँ पे, क्योंकि आपके लिए फिफ्टीन पंद्रह परसेंट सीटें रिजर्व्ड है। अठहत्तर पंकज का कहना है कि सर अठहत्तर नंबर है अदर स्टेट फीमेल, तो फीमेल का तो थोड़ा हो, हो पाएगा यहाँ पे, मिल जाएगा उनको, लेकिन ये श्योर नहीं कि गवर्नमेंट ही मिले, आपको प्राइवेट भी मिल सकता है, क्योंकि अदर स्टेट के लिए रिजर्वेशन पंद्रह परसेंट है इस वजह से। लेकिन कोशिश यही रखना, आपके फर्स्ट काउंसलिंग होगी, सेकंड काउंसलिंग होगी, तो उनमें पहले आप गवर्नमेंट भरना फिर प्राइवेट भरना। अगर आप एलिजिबल होंगे तो गवर्नमेंट आपको मिल जाएगा, अगर नहीं होंगे तो प्राइवेट मिल जाएगा, सिंपल। देखो यही करना चाहिए, जिनको थोड़ा सा डाउट है कि ये नंबर है तो क्या होगा, तो पहले गवर्नमेंट भर दिया करो, उसमें क्या दिक्कत है। छिहत्तर नंबर एस सी कैटेगरी, क्या मुझे एस एम एस मिलेगा? छिहत्तर पे तो बेटा नहीं मिलेगा, एस सी कैटेगरी पे भी नहीं मिलेगा, थोड़ा हाई जाता है एस एम एस का, RUHS का चांस है, ठीक है, RUHS मिल जाएगा। Sir BPT upper age limit, BPT का वही सत्रह से पैंतीस ये रहता है देखो अधिकतर। सर फिफ्टी फोर पे गवर्नमेंट मिलेगा नहीं मिलेगा फिफ्टी फोर पे? Sir sixty six S C chance है आपके, ठीक है। मुकेश का कहना है कि एस सी कास्ट की गर्ल्स को R N T college Udaipur मिल जाएगा क्या? नंबर बताओ बेटा, ठीक है। सर मैं दीपक झुंझुन से हूँ, मेरे चौहत्तर नंबर बन रहे हैं। हाँ मिल जाएगा आपको झुंझुन में, ठीक है, झुंझुनू में मिल जाएगा आपको। चौहत्तर नंबर बहुत ही बढ़िया नंबर है, है ना, धर्मवीर, नो टेंशन। सर महाराष्ट्र का हूँ, एस टी कैटेगरी में हमारा नंबर, तो चांस कम है देखो, अदर स्टेट का थोड़ा चांस कम है यहाँ पे, और ये स्कोर भी थोड़ा कम ही है। संदीप 69 ओबीसी सीकर गवर्नमेंट मिल जाएगा आपको, सेकंड थर्ड तक मिल जाएगा संदीप। 39 ईडब्ल्यूएस में कॉलेज मिलेगा प्राइवेट, वो भी चांस कमी है फ़र्स्ट राउंड में तो। एससी कैटेगरी 69 मिल जाएगा 69 वालों को एससी कैटेगरी में, बहुत बढ़िया। 70 नंबर अदर स्टेट वालों को मिल जाएगा, लेकिन वही है कि थर्ड राउंड तक मिल पाएगा अदर स्टेट वालों को। अनरिजर्व्ड का है 43, तो वही है प्राइवेट मिलेगा। और 31 पे भी प्राइवेट के चांस बहुत कम है, 31 वालों का बहुत ही मतलब डेंजर जोन है ये। मोना का कहना है कि sir OBC girls 59 government college मिलेगा क्या? ओबीसी गर्ल्स का 59, तो मैंने बताया कि लड़कियों को छूट दे रखी है गवर्नमेंट ने, तो इनके चांस है यहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के। तो मोना थोड़ा पॉजिटिव थिंकिंग रखना, मिल जाएगा। अगर फर्स्ट में नहीं मिला तो कोई दिक्कत नहीं, सेकंड थर्ड तक अवश्य मिलेगा। अगला ई डब्ल्यू एस में थर्टी कौन सी कॉलेज मिलेगी? तो थर्टी वालों का तो मुश्किल है, बट जिनका फिफ्टी तक है ना तो उनका थोड़ा सही है। और गवर्नमेंट के लिए तो वही ये है कि कैटेगरी वेरी करती है। तो कमेंट कर दो आपके जो भी नंबर है, इसी प्रकार मैं आपको बता पाऊँगा। और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि हर अपडेट मिले आपको।